तुड इवनिंग वेलिगम दू बाबा टेली 2020 आज मैं आपको अपनी रेस्पी दिखा जाता हूँ साही पनीर के साथ चिली पने बनाएंगे करें इस वीडियो पर अद तक बना रहें कमेंट्स करें सब्सक्राइब करें और वीडियो तक देखते रहें टमाटो कटिंग कर ल पर अनिन डालूंगा जिसे हम हिंदी में प्याज करते हैं थोड़ा च्छोका होगा और थोड़ा से आवाज लगेगी तो के प्याज चोकेंगे प्याज ले लेते हैं च्छोके की आवाद आप सुन रहे हो और अभी हम क्या करेंगे थोड़ा पलता चलाएंगे आपको दीमी आज में सेखना है कि प्याज जादा फ्राइना हो तभी आपको चिली पनीर का स्वार आएगा यह देखिए हलकी लाइट गैस पे आपनी प्याज सेखने थोड़ा ब्राउन हों देना थोड़ा सा ज्यादा नहीं उसके बाद हम ले थोड़ी सी आप गैस तेज कर सकते हैं थोड़ी इस आज पर गैस को रखिए बड़ा प्यारा स्वाद होने वाला है ख़लका सेख में ब्राउन प्यास देख रहे हैं हलका- हलका ब्राउन करना है जो चीज गोरगर ह draft अमाटा इसके जो निकाल खर इसवे स्क्वेतर में काटनेश तरफ थे बड़ा स्वाध आने वाला है फ्लस अच्छी ग्रेवी ने वाली में इसके बद स्वाध के लिए हम क्या विडियो में बड़े प्यार से आपने हिलाना है कि कुछ कमेंट केज़ेगा कि कललफुल आपको कैसा लग रहा हलकी आज में फिर थोड़ी आज हम कर देंगे आज हम इसलिए कम करते कि आपका जो फ्लोर है हलका ब्राउन हो ज्यादा ब्राउन ना हो जले ना उसके बाद अग अब भी कोई मुझे रेसिपी बनानी होती है कि देखिए डाल दे हमने उसके बाद हलका साथ हलका सेख करना है बड़ा प्यारा यह देखिए उसके बाद आप क्या करेंगे अपने अनुसार नमक डालेंगे थोड़ा सा और डालेंगे हम थोड़ी चिली सौस डालेंगे जो हमने डाल दिए अब थोड़ा चिली पौरडर हलका सा उसके बाद हम हल्दी का सौद लेंगे हलका सा गरम मसाला भी डाल सकते हैं आप अपने सौद अनुसार जिसे आपको सौची हो और अब फाइनल रिपोर्ट किसकी है फाइनल रिपोर्ट है थोड़ा सा कहते हैं न कि मैजिक अपने मैजिक चलाना है मैजिक चलाया मैजिक का पैकिट लगवग पांच बेक आता है आप इसे पूरा डाल सकते हैं उसके बाद हम एक बाद हल्का शेक करेंगे आपको इसको ढखकर नहीं मालना है ढखकर मालने से आपकी जो सिम्लमीर से उगल सकती है प्याज रस्टिर्ड हो सकते हैं टमाटो उगल सकते हैं अब हम प्लास क्या करेंगे अपना पनीर इसमें डाल देंगे अब हम स्पून डालेंगे उसके बाद स्वाच चेकेंगे इसका यह देगे कितना अच्छा लग रहा है आप कमेंड में जुरूर बताना